आइए जानें इस घर का क्या मतलब होता है या जन्म कुंडली में इस घर का क्या मतलब होता है। जन्म कुंडली या अपना भविष्य कैसे पढ़ें, इस वीडियो के दूसरे पार्ट में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि आपने कल वाला वीडियो देखा होगा जिसमें मैंने आपको बताया कि आखिर वाकई कोई भविष्यवाणी कर सकता है या नहीं, क्या ज्योतिष पर में विश्वास करना चाहिए या नहीं, क्या ज्योतिष शास्त्र सही है या गलत है, अगर सही है तो क्यों, उसका मैंने कारण भी दिया था। तो आइए अब इस नए वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आज कि जन्म कुंडली में जो आप ये घर देखते हो इसका क्या मतलब होता है। दोस्तों मैं राजा मिश्रा ऐसे कंटिन्यू करूंगा इसे डेली एक वीडियो आपको डेली मिलेगी कि आइए ज्योतिष सीखें, LEARN ASTROLOGY पर मैं आज का ये दूसरा वीडियो है और अब मैं आपको बताऊंगा और आज से डेली कंटिन्यू करूंगा इस वीडियो को, क्योंकि आप लोगों की डिमांड थी कि सर मैं भी ज्योतिष सीखना चाहता हूं। मेरे चैनल पे जितने भी लोग हैं लगभग सभी लोग ज्योतिष सीखना चाहते हैं, जानना चाहते हैं, इसके बारे में खुद की भविष्यवाणी खुद करना चाहते हैं। तो आइए मैं आप सभी को बताता हूं, लेकिन उससे पहले मेरा आपसे एक निवेदन है कि आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को ज़रूर पढ़ लेना, क्योंकि वो आपके लिए बेनिफिशियल हो सकता है। तो दोस्तों आज मैं आपको यही बताऊंगा कि ये जो घर है जो देख रहे हो आप अभी स्क्रीन पर में, इसका ज्योतिष शास्त्र में या जन्म कुंडली में आप देखते होगे अक्सर कि ये घर बनाया जाता है, इसको भाव भी कहा जाता है, घर भी कहा जाता है, हाउस भी कहा जाता है, बहुत सारे अलग-अलग नामों से इसे जाना जाता है। तो आपको आखिर समझ में नहीं आ रहा होगा कि ये घर कहता क्या है, ये है क्या, आप नहीं समझ पा रहे होगे, ये मैं जानता हूँ। तो मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले इसका जो सीरियल नंबर है वो आप देख लो कि इसमें जो लिखा हुआ है एक दो तीन चार five six seven eight nine ten eleven twelve, ये जो अभी आप देख रहे हो ये है इसका सीरियल नंबर। इस टाइप से ये घर का पोजीशन चलता है, ये कभी भी चेंज नहीं होगा, ये फिक्स स्थान है। जब भी आप कभी भी कुंडली को देखोगे तो यहीं से शुरू करोगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, टोटल बारह घर होते हैं इसमें। आखिर इस घर का क्या मतलब होता है, पहले घर में कौन, दूसरे घर में कौन, आइए मैं आपको अब वो बताता हूँ। पहले अभी जो आप देख रहे हो शायद आपको बहुत ज़्यादा क्लियर तो नहीं हो पा रहा होगा, लेकिन फिर भी आपको दिखाई ज़रूर दे रहा होगा और मैं बोल भी देता हूँ। आप जहाँ पर मैं अभी एक लिखा देख रहे हो वो जो घर है, अभी आप ये ग्रह को भूल जाओ, सूर्य चंद्र राहु बृहस्पति बुध शनि मंगल केतु शुक्र, इन सबको आप भूल जाओ, इसको अभी ध्यान में आपको नहीं रखना है। आपको सिर्फ अभी ध्यान में रखना है घर एक, और ऊपर जो यहाँ देख रहे हो लिखा हुआ है मेष राशि, आपको बस केवल इसका ध्यान रखना है। ये मेष राशि है।
और पहला घर जो है वो है मेष का, दूसरा घर जो है वो है वृष का, तीसरा घर मिथुन का, चौथा कर्क का, पांचवा सिंह का, छठा कन्या का, सातवां तुला का, आठवां वृश्चिक का, नौवां धनु का, दसवां मकर का, ग्यारहवां कुंभ का और बारहवां मीन का। ये बारह घर फिक्स है, कभी भी कुछ भी हो जाएगा ये कभी चेंज नहीं होता है। ये इसका अपना घर हुआ, जैसे आपका अपना घर होगा, मेरा अपना घर है। जैसे आपका घर मान लो कि महाराष्ट्र में है, आपका घर मान लो यूपी में है, आपका घर मान लो मध्य प्रदेश में है, पंजाब में है, तो वो आपका अपना घर है। लेकिन मेरा घर जयपुर में है तो ये मेरा घर जयपुर है, है ये। तो वही इसका जो घर है मेष राशि का, वो एक नंबर जो घर है वो मेष राशि का फिक्स है, वो कभी नहीं बदलेगा। कभी ऐसा हो सकता है कि मैं आपके घर पे आ जाऊं, आप मेरे घर पे आ जाओ, ये बाद की बात है, इस पे मैं आपको बाद में समझाऊंगा। तो ये पहला घर मेष राशि का है, दूसरा वृष राशि का, तीसरा मिथुन का, चौथा कर्क का, पांचवा सिंह, छठा कन्या, सातवां तुला, आठवां वृश्चिक, नौवां धनु, दसवां मकर, ग्यारहवां कुंभ और बारहवां मीन। जैसी राशि है आप जानते ही हो, ऐसी सीरीज में राशि चलती है, तो ये इसी सीरीज में यहाँ पर मैं फिक्स घर है इसका, ये इसी का घर रहेगा हमेशा। बस अभी मैं बेसिक, अभी ज्योतिष सिखाना मैंने शुरू नहीं किया है, बस अभी एक आपको बेसिक दे रहा हूँ। ज्योतिष की जो मुख्य क्लास होगी वो कल से स्टार्ट होगी, लेकिन क्योंकि आपको ज्योतिष सीखने से पहले ये सब जानना चाहिए, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा, ये तो ठीक है, मान लो कि ये ग्रह, ये तो राशि की घर हो गई, मेष राशि, वृष राशि, मिथुन राशि, कर्क राशि इत्यादि। लेकिन अब इस राशि पहला घर कहता क्या है आखिर? पहले घर में राशि तो चलो ठीक है, लेकिन होता क्या है? पहले घर को देख कर को, मेष राशि को देख करके क्या समझ में आया? कुछ भी समझ में नहीं आया। वृष राशि को देख के दूसरे घर में क्या समझ में आया? कुछ भी समझ में नहीं आया। लेकिन आइए अब मैं आपको बताता हूं कि इस घर में आपको देख करके कैसे और क्या समझ में आएगा। अभी जो आप देख रहे हो ये घर, ये घर जो है आपका पहला जो घर है वो आपके शरीर का है, तन का है, बॉडी का है। जो आप अभी एक लिखा हुआ देख रहे हो और यहाँ पर मैं आप देख रहे हो कि बॉडी भी लिखा हुआ है। ये जो घर है आपका शरीर का है, तन का है। और दूसरा घर फैमिली, मनी, जॉब, इन सब का है। मतलब कि पहले घर को देख करके आप ये पता लगा सकते हो कि आपका शरीर कैसा होगा, आपके शरीर की बनावट कैसे होगी, आप देखने में कैसे होगे, ये सारी बातें आप पता लगा सकते हो। दूसरे घर को देख करके आप कैसे पता लगाओगे ये मैं आपको बाद में बताऊंगा, अभी सिर्फ ये बता रहा हूं कि आप पता लगा सकते हो। दूसरे घर को देख करके आप अपने परिवार के बारे में, नौकरी के बारे में, पैसे के बारे में, आर्थिक स्थिति, इन सभी मतलब कि आर्थिक स्थिति, पैसे, जॉब और फैमिली, परिवार, यानी इन तीनों चीज़ के बारे में आप दूसरे घर को देख करके पता लगा सकते हो। तीसरे घर को देख करके आप अपने भाई बहन, एडवेंचरस में तो कितने खतरनाक, इन सब चीज़ों के बारे में आप पता लगा सकते हो तीसरे घर को देखकर। कैसे, ये मैं फिर कह रहा हूँ, बाद में बताऊंगा, अभी सिर्फ आप सुनते जाओ। अगर नोट करना चाहते हो तो कॉपी पे नोट भी कर सकते हो। चौथे घर को देख करके आप अपने माँ, घर, गाड़ी, प्रॉपर्टी, इन सब के बारे में पता लगा सकते हो। पांचवें घर को देख करके आप ये पता लगा सकते हो कि आपका जो पहला बच्चा होगा वो लड़का होगा या लड़की होगा, लड़की होगी। और अध्ययन यानी पढ़ाई लिखाई के बारे में भी आप पांचवें घर से पता लगा सकते हो। छठा जो घर है ये बहुत खतरनाक घर है, इससे आपको पता चलेगा आपके शत्रु के बारे में, दुश्मन के बारे में। सातवां जो घर है ये आपके पति पत्नी, दोस्त, पार्टनर, इन सभी बातों के बारे में पता चलेगा कि सातवां घर किस, कैसा पति मिलेगा आपको, कैसी पत्नी मिलेगी, कैसा दोस्त, पार्टनर, इन सभी बातों के बारे में। आठवां जो घर है ये आपको बताता है आपके एज, कि आपकी मृत्यु कब होगी, इस बात को ये आठवां घर जो है वो बताता है कि आप कितने दिन जियोगे। बहुत खतरनाक घर माना जाता है इसे। और नौवां जो घर है वो आपके लक की, मतलब कि लक, भाग्य, रिलीजन, इन सब के बारे में बताता है नौवां घर। दसवां जो घर है वो आपके काम, आपके पिता, आपके प्रोफेशन, इन सब के बारे में बताता है। इस पर लिखा हुआ है, आपको एक एक नज़र आ रहा होगा शायद। और ग्यारहवां जो घर है आपको कितना फ़ायदा होगा, बेनिफिट होगा, उन सभी बारों में, उन सभी बातों के बारे में। और बारहवां जो घर है वो आपको बताएगा आप विदेश यात्रा कर सकते हो कि नहीं, आप दूसरी जगह जा सकते हो कि नहीं, आप कितना अच्छा जॉब मतलब जाओगे, क्या करोगे दूसरे कंट्री में जा कर के, विदेश यात्रा वगैरह के बारे में ये बारहवां घर बताता है। ग्यारहवां घर एक चीज़ और भी है कि ये जो है मतलब आप खर्च वगैरह जो करोगे उसका भी ये बताता है, यानी सारे बेनिफिट का मतलब वही होता है, खर्च, नुकसान, उसी सब के बारे में ये बताता है। तो ये तो हो गए टोटल बारह घर, जिसका मतलब आपने समझ लिया कि इस घर में ये ये होता है। लेकिन ये सब आप पता कैसे करोगे ये आपको मैं अभी नहीं बताऊंगा, क्योंकि अभी आपको ये समझ में भी नहीं आएगा। दोस्तों अब मैं आपको बताऊंगा कुछ, देखो मैं अभी आपको क्या बताता हूँ। अभी आप ये उन लोगों को समझ में आ जाएगी जो ग्रह को, ग्रह का नाम जानते होंगे या जन्म कुंडली में अभी जिन्होंने ज्योतिष से दिखवाया होगा, जिनकी ग्रह दशा खराब चल रही होगी। दोस्तों जैसे मान लो कि पहला जो ग्रह है, जैसे मान लो कि सूर्य, अगर सूर्य आपका सही नहीं चल रहा है, आपने जन्म कुंडली किसी ज्योतिष से दिखाई या खुद आपने देखा सूर्य आपका सही नहीं चल रहा है, तो आपको क्या करना है? आपको करना क्या है कि माणिक्य धारण करना है या माणिक्य का आपको दान करना है। दोनों में से कोई भी काम आप कर सकते हो, धारण कर भी, धारण भी कर सकते हो और दान भी कर सकते हो। तांबा आप दान कर सकते हो, लाल चंदन दान कर सकते हो, लाल वस्त्र, गेहूं, गुड़, लाल कमल, गाय, ये सब यदि आप दान करते हो, ब्राह्मणों को दान करते हो, तो आपकी सूर्य जो है अगर खराब चल रहा है, अच्छा फल नहीं दे रहा सूर्य रवि, तो वो आपका सही हो जाएगा। चंद्र के लिए आखिर क्या है? अगर चंद्र आपका अच्छा नहीं चल रहा, चंद्र की ग्रह दशा चल रही है, तो आप उसमें मोती धारण कर सकते हो, मोती दान भी कर सकते हो। और चांदी, कपूर, श्वेत वस्त्र, चावल से भरी बोरी या पिटारी, चावल यानी कि चावल, जल पात्र जो होता है वो गाय, शंख, इन सबको दान करके आप चंद्रमा को ठीक कर सकते हो। बड़े ध्यान से सुनना आप, अगर आप जन्म कुंडली मेरे से ही या आपने किसी से दिखाई है, क्योंकि मेरे पास भी तो डेली सौ पचास कॉल आते रहते हैं, डेली पचास से ऊपर जन्म कुंडली बनाता हूँ, तो आप ये चीज़ सुन लो। अगर आपका, मैंने भी बताया होगा कि आपका सूर्य खराब चल रहा है या चंद्रमा खराब चल रहा है या कोई भी ग्रह खराब चल रहा है, आपको मैंने कारण बताया होगा कि आप ये रत्न पहनो, लेकिन आप रत्न के अलावा भी और भी काम कर सकते हो। वो क्या क्या वो आप सुन लो, वीडियो थोड़ी लंबी होती जा रही है लेकिन फिर भी सुन लो। अगर मंगल खराब है आपका, ठीक है, तो आप मंगल में लाल रंग का वस्त्र, स्वर्ण, लाल रंग का फूल, मसूर का दाल, गेहूं, कनेर का फूल, ये सब आप दान कर सकते हो, भगवान को चढ़ा भी सकते हो, जिससे आपका मंगल जो है वो सही हो जाएगा। उसके बाद मंगल इन सब चीज़ों से सही हो जाएगा। मंगल का भी क्योंकि हमारे जन्म कुंडली में एक बहुत बड़ा योगदान होता है और बहुत ही खतरनाक ग्रह ये भी माना जाता है। और मंगल के लिए आप मूंगा, मूंगा धारण भी कर सकते हो और मूंगा दान भी कर सकते हो आप। अगर आपका बुध खराब चल रहा है तो आप पन्ना, स्वर्ण पन्ना पहन सकते हो, धारण कर सकते हो, सोना पहन सकते हो, दान कर सकते हो, धारण कर सकते हो। उसके बाद घी, पीला रंग का वस्त्र, नील वस्त्र, मूंगा, हाथी का दांत, ये सब आप दान कर सकते हो मंगल में भी, मंगल कर रहा हूँ बुध में भी। उसके बाद बुध के बाद अगर आपका गुरु खराब है तो पुखराज आप धारण कर सकते हो और पुखराज धारण कर सकते हो आप, इससे आपकी गुरु जो है वो सही हो जाएगी। सोना धारण कर सकते हो, सोना आप दान कर सकते हो, पीले रंग का कपड़ा पहन सकते हो, नमक, घोड़ा, ये सब आप दान कर सकते हो। अगर आपका शुक्र खराब है तो आपको हीरा पहनना चाहिए या स्फटिक पहनना चाहिए, या हीरा या स्फटिक या सोना आप दान भी कर सकते हो। अगर आपका शनि खराब चल रहा है, अगर शनि की ग्रह दशा चल रही है तो आप नीलम धारण कर सकते हो, लोहा धारण कर सकते हो और काले तिल, बैल, सोना, नीले रंग का कंबल, ये सब आप दान कर सकते हो। अगर राहु खराब चल रहा है तो गोमेद, सोना आप पहन सकते हो, दान भी कर सकते हो। काला रंग का वस्त्र दान कर सकते हो, कंबल दान कर सकते हो, तलवार, तिल, तेल, ये सब आप दान कर सकते हो। अगर केतु आपका खराब चल रहा है तो आप लाजवर्त धारण कर सकते हो, कस्तूरी दान कर सकते हो, सोना धारण कर सकते हो, सोना दान कर सकते हो, कंबल दान कर सकते हो, तिल का तेल जान दान कर सकते हो। ये सब आप मतलब सारे ग्रहों के लिए आप ऐसा कर सकते हो। ये सब यदि आप दान करते हो तो आपकी जो ग्रह दशा है वो सही हो जाएगी, मतलब कि नाइन्टी टू ट्वेंटी फाइव परसेंट वो सही होने का पूरा चांस है दोस्तों।
तो यही आज मैंने आपको सिर्फ और सिर्फ प्रारंभिक ज्ञान दिया है, और कल से मैं ओरिजिनल वीडियो जो है इसका मतलब सही से जो शुरू शुरुआत होती है वो मैं कल से करूंगा। आज सिर्फ एक आपको डेमो दिया, एक दिखाया जो होता कैसे है, किसके लिए क्या। तो चलिए, मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो अच्छा ज़रूर लगा होगा और आपके लिए बेनिफिशियल ज़रूर रहा होगा, क्योंकि मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ तो मैं ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप भी उधर से मेहनत उतना ही कर रहे होगे और जितना बता रहा हूँ उतना आप ज़रूर सीख रहे होगे। तो चलिए, आप सभी को अगर ये वीडियो पसंद आई तो आप इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके उसके बेल आइकन के बटन को दबा दें। Thank you, thank you so much. जय हिंद, वंदे मातरम।